खुद की सेल्फी निकालना तो सेकंडों का काम होता है, लेकिन खुद की इमेज बनाने में जिंदगी गुजर जाती है। CBSE और यूपी बोर्ड, CBSE बोर्ड और यूपी बोर्ड के स्टूडेंटों का ये डिमांड है सर chemistry में क्या हमारे Syllabus में कुछ कुछ ऐसे चैप्टर हैं कैंसिल कर दिए गए हैं कि आखिर chemistry में हमें किस किस चैप्टर को रीड करना है, ये बहुत बड़ा डाउट है। तो मैं सभी स्टूडेंटों को ये कहना चाहता हूं कि एनसीईआरटी ने एनसीईआरटी ने अपने Syllabus से कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं जिनको ऑलरेडी डिलीट कर दिया है। मीन्स chemistry में वे चैप्टर है ही नहीं। जब chemistry में वो चैप्टर है ही नहीं तो हम सब लोग को ये पता है, होना चाहिए कि जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है 2020, उसके बेसिस पर चाहे वह CBSE बोर्ड हो, चाहे वह यूपी बोर्ड हो या अनदर स्टेट बोर्ड हो, सभी बोर्ड को एनसीईआरटी के पैटर्न पर ही, एनसीईआरटी के Syllabus को ही रीड कराना है। बस पैटर्न क्या होता है एग्जाम का, दोनों का अलग अलग होगा, तरीके दोनों के अलग हों क्वेश्चंस के, लेकिन जो Syllabus है वो चाहे स्टेट का हो चाहे वह सेंट्रल गवर्नमेंट सेंट्रल बोर्ड का हो, सबका Syllabus एक ही है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम उन स्टूडेंटों का डाउट क्लियर कर देंगे कि उनका ये डाउट है कि सर आखिर किन किन चैप्टर को chemistry Syllabus से डिलीट किया गया है। तो हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर देखा जाए तो chemistry के 40% Syllabus को डिलीट कर दिया गया है, मीन्स 40% डिस्काउंट कर दिया गया है Syllabus का। Syllabus में 40% डिस्काउंट हो गया है, तो ये तो बहुत खुशी की बात है, बहुत खुशी की बात है। जिन स्टूडेंटों ने ये सोच रहा सोच रहे होंगे कि इतना बड़ा Syllabus कैसे हम रीड करेंगे, अरे भाई बोर्ड ने खुद ही आपका 40% डिस्काउंट कर दिया और हमेशा के लिए एनसीईआरटी से इसको बाहर कर दिया। आखिर कौन कौन से ऐसे चैप्टर हैं जिन्हें एनसीईआरटी ने अपनी बुक से बाहर कर दिया है? जब एनसीईआरटी उनको नहीं रख रही है तो Syllabus में आप किसी भी स्टेट को हो, क्या है, आप किसी भी CBSE बोर्ड को हो, कोई भी पब्लिकेशन की अदर साइड बुक होंगी, उन बुकों में अब उन चैप्टर को हमें रीड नहीं करना है। और जो न्यू एनसीईआरटी की बुक आएगी उसमें तो ऑलरेडी ये लेसन्स डिलीट करके मिलेंगे। आखिर कौन कौन से लेसन है जिन्हें एनसीईआरटी ने डिलीट किया, वह chemistry का मैं बताना चाहता हूं ट्वेल्थ बोर्ड वालों के लिए, जो ट्वेल्थ बोर्ड के स्टूडेंट हैं जिनको बोर्ड एग्जाम देना है, मैं ट्वेल्थ स्टूडेंट की बात कर रहा हूं। तो पहला लेसन है chemistry का, जो पहला लेसन डिलीट किया गया है उसका नाम है सॉलिड स्टेट। क्या नाम है?
सॉलिड स्टेट। सॉलिड स्टेट जिसको ठोस अवस्था कहते हैं, ये पूरा का पूरा चैप्टर क्या कर दिया गया है, एनसीईआरटी से डिलीट कर दिया गया है। इसका मीन्स अब आपको सॉलिड स्टेट को रीड नहीं करना है। अगर जिसने कुछ पढ़ा और नॉलेज के लिए पढ़ लिया हो ठीक है, अब इससे टाटा और बाय बाय कर दो। फिर आपका दूसरा है फिजिकल chemistry का ही है दूसरा चैप्टर, जिसका नाम है सरफेस chemistry. क्या नाम है? Surface chemistry. ये दूसरा चैप्टर आपका है सरफेस chemistry, जिसको क्या कर दिया गया है, बाहर कर दिया गया, डिलीट कर दिया गया एनसीईआरटी से। इसका मीन्स चाहे वो यूपी बोर्ड के हों चाहे वो CBSE बोर्ड के हों, इन दोनों चैप्टर को रीड उनको नहीं करना है। अब इनसे टाटा बाय बाय कर दे, इनसे कोई मतलब नहीं है। नाउ तीसरा आता है लेसन, लेसन नंबर थर्ड, वो है आपका extraction of element. Extraction of element, extraction of element, जिसमें मेटलर्जी वगैरह प्रोसेस होते हैं, इनको भी क्या कर दिया गया है कि एनसीईआरटी ने बाहर कर दिया गया है, एनसीईआरटी के Syllabus इनको भी बाहर कर दिया गया है। नाउ फोर आता है जिसका नाम होता है पी ब्लॉक। ये तो बहुत बड़ा पी ब्लॉक, पी ब्लॉक को भी क्या कर दिया गया है, बाहर कर दिया गया। पी ब्लॉक काफी ब्रॉड Syllabus था, बहुत खुशी की बात है कि ब्रॉड Syllabus को भी क्या कर दिया गया, बाहर कर दिया गया। नाउ फाइव लेसन होता है जिसका नाम है पॉलीमर। पॉलीमर को भी क्या कर दिया गया, Syllabus से बाहर कर दिया गया। पॉलीमर को भी Syllabus से बाहर कर दिया गया है। नाउ सिक्स लेसन की हम बात करेंगे, आखिर वह सिक्स लेसन क्या है, मतलब chemistry. नेक्स्ट लेसन आपका है chemistry in everyday, everyday life, everyday life मतलब chemistry एवरीडे लाइफ, मतलब आपकी लाइफ में प्रत्येक दिन यूज करने वाली chemistry को भी बाहर कर दिया गया है। मीन्स ठोस अवस्था, पृष्ठ रसायन, तत्वों का निष्कर्षण, पी ब्लॉक, बहुलक, ये सब जो लेसन्स हैं, तो मिला जुला के कितने लेसन हैं ओवरऑल आपको 60 लेसन टोटल थे। टोटल ट्वेल्थ बोर्ड में 16 लेसन chemistry थे, जिसमें 6 लेसन तो डिस्काउंट हो गए। अब बचे कितने लेसन भैया, अब बच रहे हैं 10 लेसन। अब इस 10 लेसन के अकॉर्डिंग अगर बात किया जाए तो हम तो ये कह रहे हैं भाई ये तो आपका 40% तो ऑलरेडी क्या कर दिया गया, डिस्काउंट कर दिया। बहुत खुशी की बात है। अब भैया आप लोग ज्यादा प्रेशर न लें। हाँ, अब आपको इन 10 लेसन में आपके 75 मार्क के क्वेश्चंस होंगे। अब तो हर लेसन में जो क्वेश्चंस होंगे बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मिलेंगे। तो कुल मिलाकर अब इन जो भी अगर कोई ओल्ड बुक लिया है, पुरानी बुक लिया है, तो इन चैप्टरों को ना रीड करे।
ओनली अपने Syllabus अकॉर्डिंग चैप्टर को रीड करेगा। अब आप खुद समझ सकते हैं, इसके बाद इनको छोड़कर ट्वेल्थ में जितने भी लेसन चैप्टर अब बच रहे हैं उन चैप्टर को आपको रीड करना है, वही आपके Syllabus में chemistry को पढ़ना है और वहीं से एग्जाम में आप क्वेश्चंस आने हैं। अब आप वहीं से तैयारी शुरू कर दीजिए और इनसे कर दीजिए टाटा बाय बाय। हम आपसे फिर कभी मिलेंगे, देखा जाएगा, वो तो बात की घटना है। 2023-2024 एग्जाम को आपको अगर फाइट करना है तो अपनी पढ़ाई को तैयारी करना शुरू कर दें, अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाइए और इन सभी को भूल जाइए। फिर मिलेंगे, टाटा और बाय बाय।